Hello everyone and welcome to the Testbook super coaching platform. So दोस्तों, आप सभी काफी ज्यादा परेशान हैं एग्जाम के रिजल्ट को लेकर, आंसर की को लेकर। ओके, जैसे कि पिछले तीन चार दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि एग्जाम के रिजल्ट कब तक आ सकते हैं, आपकी प्रोविजनल आंसर की कब तक आ सकती है, रिस्पॉन्स शीट कब तक आ सकती है, बट उसमें विलंब आ चुका है, डिले हो गया है। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख चुके हैं कि आपका जो यूजीसी नेट जो मार्च में एग्जाम हुआ है, ठीक है, फरवरी मार्च में, उसके जो रिजल्ट में है थोड़ा सा विलंब हो रहा है। और अब किस डेट पे आएगा आपके आंसर की या फिर आपका जो रिस्पॉन्स शीट है किस डेट पे आ सकती है, what is the going to be the expected date of your answer key, उसके बारे में बात करेंगे। बट सबसे पहले इंपॉर्टेंट हमारा ये मुद्दा है कि यार डिले क्यों हुआ, because according to the analysis, according to the previous trend analysis, वो अभी तक जो है तीस तारीख, उनतीस तीस तारीख तक आपका जो है रिस्पॉन्स शीट और आंसर की आ जानी चाहिए थी, प्रोविजनल आंसर की, not the final answer key, but provisional की आंसर की आ जानी चाहिए थी, बट अब नहीं आई है और उसमें डिले हुआ है। सो, अब वो डिले क्यों हुआ है और कब तक आ सकती है, इन सब चीजों के बारे में एक छोटी सी वीडियो में बताने वाला हूं आपको। आप सभी से सबसे पहले निवेदन है कि जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, टेस्टबुक सुपर कोचिंग प्लेटफॉर्म को, जहां पे लगातार आपके फैकल्टीज आपकी प्रिपरेशन करवाते हैं, आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स देते हैं और आपके प्रिपरेशन में हमेशा आपके हाथ खड़े रहते हैं। तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यूट्यूब चैनल को, और साथ साथ मेरी फ्री क्लास के जो टाइमिंग है पॉलिटिकल साइंस के, वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। ओके, now तो सबसे पहले तो हम आ, बात करेंगे जो पिछला वीडियो अगर आपने मेरा देखा होगा, तीन चार दिन पहले वीडियो आया था जहां पे मैंने बहुत डिटेल्ड वे में बताया था कि आंसर की कब आ सकती है, रिस्पॉन्स शीट कब आ सकती है, प्रोविजनल आंसर की कब आ सकती है, सब सारी बातें एंड रिजल्ट कब आ सकता है, वो एक प्रॉपर हमने एनालिसिस किया था और आप लोगों को काफी पसंद भी आया था। तो उसके हिसाब से हमने जो डेट्स निकाली थी, उनका हमारा ये अंदाजा था कि तकरीबन तीस तारीख तक, ओके, तीस जून तक हमारे पास प्रोविजनल आंसर की और रिस्पॉन्स शीट आ जाएगी और फिर फाइनल आंसर की कुछ जो है आने में कुछ वक्त लगेगा, और मतलब मान के चलिए तीस से पंद्रह जुलाई तक हमारे पास सब कुछ मिल जाएगा। ठीक है, पंद्रह जुलाई will be the final date of your result. Okay, that was our expectation. Okay, और वो किस आधार पे, जो कि जो आधार हमने बेसिकली एनटीए की वेबसाइट पे देखे थे, अगर हम पिछले बार के हिसाब से देखें, जैसे कि देखिए इस बार का एग्जाम आखिरी एग्जाम हुआ है बाईस जून को। ओके, बाईस जून को आखिरी एग्जाम हुआ है फेज नंबर टू का। और अगर हम पिछले एग्जाम्स के बारे में जाके देखें तो पिछले बार भी उन्होंने जो आखिरी एग्जाम करवाया था वो सोलह मार्च को हुआ था। ठीक है, तेरह से पंद्रह मार्च और सोलह मार्च को आखिरी एग्जाम हुआ था। और सोलह मार्च से लेकर तेईस मार्च को अगर आप ये देखें, देखिए response display of provisional answer key and question paper, so इसके हिसाब से तेईस मार्च को, मतलब कितने दिनों में, सोलह के बाद सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, सेवन डेज में। ओके, तो सिर्फ सात दिनों के अंदर पिछली बार उन्होंने प्रोविजनल आंसर की और साथ साथ आपका जो रिस्पॉन्स शीट है वो दे दी थी। और उसके बाद फिर फाइनल आंसर के आने में थोड़ा वक्त लगा था, जो जो भी चेंजेस होते हैं फाइनल आंसर की जो है आपका आप बोल सकते हैं रिजल्ट जो है, डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट कब हुआ था, तेरह अप्रैल को हुआ था। ओके, सो तेईस से तेरह तक करीबन तकरीबन बीस दिन के आसपास का उन्होंने वक्त लिया था। तेईस को प्रोविजनल आंसर की निकाली थी, सॉरी तेईस मार्च को, और फिर उसके बाद तेरह अप्रैल को फाइनल रिजल्ट आया था। तो इतना वक्त लगता है फाइनल रिजल्ट में पहले, बट प्रोविजनल आंसर की और चीजें आ जाती है। ओके, now समस्या यहाँ क्या है? समस्या यह है कि देखिए, जब रिस्पॉन्स शीट आ जाती है, उससे जब आप एक प्रोविजनल आंसर की से एक रफ आपको आइडिया लग जाता है कि आपकी प्रिपरेशन आप पास कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। ओके, और एक विद्यार्थी के लिए एक बहुत बड़ी समस्या होती है जब वो कोई एग्जाम देता है, उसको हर विद्यार्थी को लगता है कि यार जल्दी से मुझे पता चल जाए कि मेरा सिलेक्शन हो सकता है कि नहीं हो सकता, और अगर नहीं हो सकता तो फिर मैं आगे की तैयारी करूं। Okay, because you all are eager to prepare for the next attempt, but you are in a confused situation right now. Okay, तो कहीं ना कहीं सब लोग थोड़े कंफ्यूज्ड है। सो, अब ये एक समस्या है जो कि हुई है, उसके बारे में मैं बात करूंगा कि वो समस्या क्यों हुई है। बट अब पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं, जैसा कि जो कल न्यूज है आप सभी को यह पता चल गई होगी कि जो तेजस जोशी जोशी जी है, डॉक्टर तेजस जोशी जो कि ज्वाइंट सेक्रेटरी है यूजीसी में, उनका ये ट्वीट आया है। अभी तक एनटीए की वेबसाइट पर कोई नोटिफिकेशन नहीं है, बट उनका ये ट्वीट आया है कि जुलाई के फर्स्ट वीक में, मतलब जो जुलाई का पहला हफ्ता शुरू हो रहा है एक तारीख से लेके, ओके, एक तारीख से लेके सात तारीख तक आपके जो बेसिकली बोल सकते हैं आंसर की आने के चांसेस हैं उनके हिसाब से सात दिनों के अंदर, मतलब आने वाले सात दिनों के अंदर, आज उनतीस तारीख को आप ये वीडियो देख रहे हैं और एक तारीख से सात तारीख तक वो अब बोल रहे हैं वो एक फर्स्ट वीक में आखिरी दिन निकालेंगे, छह को निकालेंगे, सात को निकालेंगे, बट हाँ हम मैक्सिमम मानते हैं सात को आएगा, ठीक है, क्योंकि एनटीए अपने इस मामले में थोड़ा सा डिले ही करती है, because अगर उनको अभी भी उनको एग्जैक्ट डेट नहीं बट एक्सपेक्टेड बता रहे हैं वो भी कि इस फर्स्ट वीक में आ जाएगा, मतलब ठीक है हम चार पांच ही मान ले। तो अगर हम मोटा मोटा मान के चलते हैं कि पांच तारीख को, ओके let's assume कि आपका जो आंसर की पांच को आती है, ठीक है, let's assume कि आपके आंसर की जो है प्रोविजनल आंसर की, okay provisional answer key and response sheet fifth को आती है, फिफ्थ ऑफ जुलाई को। सो उसके हिसाब से करीबन बीस दिन का और उनको वक्त लगेगा और तकरीबन बीस या पच्चीस के आसपास, ओके, फिर आप मान के चलिए बीस या पच्चीस जुलाई के आसपास आपका जो है रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट आ पाएगा। बट फिर भी जो पांच जुलाई के आसपास तक आपका रिस्पॉन्स शीट आएगी प्रोविजनल आंसर की, उससे आपको बहुत क्लियर हो जाएगा कि आपका सिलेक्शन होने के चांसेस है कि नहीं है। सो, उसके बाद अपनी आप आगे की तैयारी को स्टार्ट कर सकते हैं, अपना ओरिएंटेशन बना सकते हैं कि अब आपको क्या करना है, आपको कोर्सेज लेके प्रिपरेशन करनी है, दिसंबर वाले एग्जाम को कैसे टारगेट करना है। सो, ये एक समस्या थी। अच्छा, अब छोटी सी बस बात मैं बात आप लोगों से करूंगा कि ये डिले क्यों हुआ, ठीक है, जो कि डिले मैं जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि रिजल्ट आने में डिले क्यों हुआ, उसके पीछे मुझे बस एकमात्र कारण लगा जो कि शायद तक अभी तक किसी ने गौर नहीं किया। अगर आप देखें पिछले बार जो उन्होंने एग्जाम लिया था वो पिछले पांच चरणों में लिया था, there are five phases. उससे पहले जो एग्जाम लिया था वो चार चरणों में लिया था, ठीक है, because बहुत सारे सब्जेक्ट है, अस्सी से ज्यादा नब्बे के आसपास तकरीबन सब्जेक्ट है यूजीसी में। तो एनटीए अभी तक क्या करता था, विभिन्न चरणों में एग्जाम लेता था, तीन चरण, चार चरण, पांच चरण। पिछली बार पांच, मतलब जो बेसिकली दिसंबर वाला एग्जाम हुआ था पा, पा, पांच चरण में हुआ था, सॉरी दिसंबर से पहले। बट इस बार जो एग्जाम लिया है, मार्च में जो एग्जाम हुआ है, वो किसमें कैसे कंडक्ट हुआ है, वो सिर्फ दो चरणों में। सो, अब जो रिजल्ट को एनालाइज करना, कैपिटलाइज करना, ओके, उसको कंसोलिडेट करने में टाइम लगता है, और शायद इसलिए बिकॉज पहले क्या लंबा खिंचता था एग्जाम, इस बार उन्होंने बिल्कुल तेरह तारीख से स्टार्ट किया और बाईस को खत्म कर दिया। Okay, this was a miracle by the NTA. Okay, इस बात के लिए तो एनटीए की तालियां बजनी चाहिए कि तेरह तारीख से बोला कि तेरह से एग्जाम लेंगे और बाईस को समाप्त कर दिया। ये अपने आप में एक जादू था। और उतने से वक्त में फिर उनको वो पूरा डेटा एनालाइज करना, उससे रिजल्ट्स बनाना, और इसीलिए आपके आंसर की आने में डिले हो रहा है। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण यही है, बिकॉज जब पहले चरण चरण में होते थे तो वो हर चरण के रिजल्ट तैयार करना स्टार्ट कर देते थे साथ साथ में, बट अब दो ही चरण में एग्जाम हुए, इतने सारे पेपर है, ठीक है, इतने सारे सब्जेक्ट्स है, सो दैट्स वाई ये डिले हमको देखने को मिल रहा है। सो डिले क्यों हुआ और अब किस डेट पर आ सकती है, तो वो ऑलरेडी एनटीए के जो ऑफिसर है, सॉरी यूजीसी के जो ऑफिसर है, उन्होंने बता दिया है कि फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई, मतलब मान के चलिए चार पांच मैक्स टू मैक्स सात तारीख तक आपको जो है आंसर की देखने को मिल सकती है। तो बस इसी हिसाब से प्रिपरेशन कर, अपना मतलब आप जो है मानसिक जो संतुलन है और जो मानसिक जो बोल सकते हैं कि मानसिक गणित जो आपको लगाना है कि कैसे आगे प्रिपरेशन करनी है, जो भी कंफ्यूजन है वो उसको सॉर्ट आउट कर लीजिए। और बस हम इंतजार करें कि मुझे तो उम्मीद है कि जितना जल्दी हो जाए उतना जल्दी, बिकॉज उस हिसाब से फिर आगे की आप तैयारी कर सकते हैं। सो, बस यहीं पे इस वीडियो को विराम देंगे। और जस्ट जाने से पहले आप सभी के लिए एक बहुत जा-, महत्वपूर्ण जानकारी कि टेस्टबुक सुपर कोचिंग पे अभी एक इंपॉर्टेंट ऑफर भी चल रहा है, तो उसका भी आप यूज कीजिए, जो सेल चल रही है स्पेशल, ओके, तो सेल का यूज कीजिए। आप टेस्टबुक सुपर कोचिंग के प्लेटफॉर्म पे जाके जुड़ सकते हैं, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर कोर्सेज वगैरह परचेस करना है, end of the sale, end of the reason sale चल रहा है, सीजन सेल सॉरी, सो आपको जो टेस्टबुक सुपर कोचिंग के, अ, जो सब्सक्रिप्शन है वो नौ महीने का सब्सक्रिप्शन बहुत कम दाम पे मिल रहा है। सो आप इस नंबर पे कॉल करके या फिर, अ, ऐप पर जाके मेरा कूपन कोड यूज करके सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Okay, so Testbook super coaching के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर भी जरूर कीजिएगा, ठीक है, जिससे सभी को एक क्लियरिटी हो जाए कि आखिर एग्जाम के रिजल्ट आने में, आंसर की आने में इतना विलंब क्यों हो रहा है और कब तक आ सकती है और कहां तक उनको इंतजार करना पड़ेगा, जिससे थोड़ा सा जो मानसिक रूप से जो, बिकॉज सीधी बात है जब रिजल्ट बहुत नजदीक आने होता ना तो हार्ट बीट बढ़ती है, सबकी बढ़ती है, ओके, आप हो चाहे मैं हूं, सबकी दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं। और तो आपको उसको कब तक थाम के रखना है आपको, उसके बारे में ये वीडियो था। तो आप सभी का धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा, अच्छा लगा हो तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और जो भी आपके फीडबैक्स हैं डेफिनेटली दीजिएगा। Thank you so much.